Hi everyone, welcome to my channel recipes at random. चलिए आज बना लेते हैं, ये कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं। ये हैं Bread Rolls, मतलब देख के ही समझ में आ रहा होगा कितने क्रिस्प बने हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है ये। बिलीव मी, रेसिपी बहुत ही आसान है, इससे ज़्यादा आसान रेसिपी मतलब कोई हो नहीं सकती Bread Rolls की। और परफेक्ट Bread Rolls आपके बनकर ना रेडी हो ना तो बताना, परफेक्ट बनेंगे बिल्कुल पहली बार में। बस आपको सिर्फ स्टेप बाय स्टेप रेसिपी को फॉलो करते जाना है बस। ऐसे ही Bread Rolls बिल्कुल बनकर रेडी होंगे। सिंपल सा आलू के अंदर से फिलिंग है आपकी, खूब चटपटी है। इसे आप चटनी के साथ, सॉस के साथ, किसी के साथ भी सर्व कीजिए, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आसान सी रेसिपी। तो बनाने के लिए मैंने ब्रेड स्लाइसेस ले ली हैं। बस ध्यान रखना ब्रेड फ्रेश होनी चाहिए। पुरानी सी ब्रेड होती है ना तो बीच से मतलब टूटती है, जब आप उसको ऐसे फोल्ड करोगे तो वो अपने आप ही टूटने लग जाएगी। और तो इस बात का ध्यान रखना कि ब्रेड फ्रेश लेना। आपने कॉर्नर्स को निकाल लेना है और ये कॉर्नर्स को फेंकना नहीं है, इससे हम ब्रेड क्रम्स बनाएँगे। तो एक एक करके धीरे धीरे करके आप पहले ये काम कर लो, स्टेप बाय स्टेप सारे काम करते जाओ। तो जितने भी आपको Bread Rolls बनाने हो ना, पहले सारी ब्रेड के आप ब्रेड कॉर्नर्स निकाल के रेडी कर लेना है ऐसे। ये देखिए मैंने इतनी सारी, मतलब मैं पूरा ही एक पैकेट जो आता है ना वो पूरा ही बना रही हूँ। तो मैंने सबके और ये कॉर्नर्स कट करके मैंने डाल दिए हैं मिक्सर जार में। अब मैं इनको सिंपल ग्राइंड कर लूँगी और बिल्कुल ब्रेड क्रम्स बनाकर रेडी कर लूँगी। कोई रॉकेट साइंस नहीं है ब्रेड क्रम्स बनाना, ये बिल्कुल फ्रेश ब्रेड क्रम्स हैं। ये देखो बनकर रेडी हो गए। बस आपने एक मिनट के लिए चलाया और आपके ब्रेड का इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना, सिंपल आपने बस खाली ब्रेड को इसको ग्राइंड कर लेना था। तो इसे हम रख लेते हैं साइड में। उसके बाद मैंने ये उबले हुए आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ के हैं, पाँच बॉयल्ड आलू मैंने ले लिए। तो एक पैकेट में बना रही हूँ, एक पैकेट के लिए इतने काफ़ी हैं। उसके बाद आलू को अच्छा हाथों से मत तोड़ना, कोशिश करना ग्रेट कर लो या फिर अच्छे से मैशर से मैश कर लो कि आलू में कोई गांठें ना पड़ी रहे, क्योंकि गांठें होंगी तो फिर मुश्किल आएगी। अब डाल दी है मैंने हरी मिर्ची, दो हरी मिर्च को छोटा छोटा चॉप करके डाल दिया है। आधा छोटा चम्मच के करीब मैं जिंजर को ग्रेट करके ऐड कर रही हूँ। डाल रही हूँ थोड़ा सा गार्लिक, तो तीन से चार गार्लिक क्लोव्स को मैंने ग्रेट कर लिया था, वो ऐड कर दिया है। उसके बाद ऐड कर दो खूब सारा हरा धनिया, थोड़ा सा लाल मिर्ची है ये कुटी वाली, आधा छोटा चम्मच। आधा छोटा चम्मच के करीब ही हम डालेंगे चाट मसाला, अच्छा फ्लेवर आएगा, चटपटा आलू जितना चटपटा होगा ना उतना ही अच्छे आपके Bread Rolls के अंदर से टेस्ट आएगा। और डाल दिया है थोड़ा सा गरम मसाला, ये है करीब वन फोर्थ टी स्पून। तो सारी चीज़ों को उसके बाद हल्का सा डाल दो नमक, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने नमक डाला है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है।
स्पून से मिक्स करो, अपनी उंगलियों से मिक्स करो, ये आपके ऊपर है, कैसे भी आप, जिसमें भी आपको कन्वीनियंट लगे बस वैसे काम कर लो। तो अच्छा स्पून से मैं ऐसे मिक्स करती जा रही हूँ, बीच में अगर कोई छोटा सा या थोड़ा सा बड़ा आलू का पीस आ भी जाए तो ऐसे प्रेस कर करके मैं मिक्स कर रही हूँ कि जिसमें वो पूरा फूट जाए और अच्छे से आलू का जो आपका मिक्सचर है ना, वो बढ़िया से बन के रेडी हो जाए। एक बार टेस्ट ज़रूर से कर लेना इसका नमक वगैरह। कि मतलब बढ़िया चटपटा है कि नहीं है, इसके अंदर आपको लगे कि मिर्ची कम है, थोड़ी और ऐड कर लो, चाट मसाला कम है, थोड़ा और ऐड कर लो, नमक कम है, वो भी ऐड कर लो। अच्छा उसके बाद मैं इस तरीके से ये देखो एक बड़ा चम्मच या डेढ़ बड़ा चम्मच लेके इस तरीके से छोटे छोटे से ऐसे लंबे लंबे से रोल्स बना करके रेडी कर लेंगे। ये मैं काम इसलिए कर रही हूँ ना कि बाद में हमें कोई वो ना आए, फटाफट से जब हम बनाना शुरू करें तो उसमें कोई बीच में हमें आने लगे, अरे ये भी काम करना है, ये भी काम करना है, ये भी काम करना है। तो सारे आपने अगर आलू के इस तरीके से लंबे लंबे से रोल्स बना करके रेडी करके साइड में रख लिए ना तो आपका काम बहुत ही आसान हो जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे। तो स्टेप बाय स्टेप करते जाना, जैसे मैं बता रही हूँ, बिल्कुल। तो ये देखो मैंने सारे बना के इस तरीके से तो एक जो है ना वो एक रोल के अंदर जाएगा तो उसके अकॉर्डिंग आप आलू ज़्यादा भी ले सकते हो, कम भी ले सकते हो, लेकिन आलू इतना लोगे तो अच्छा लगेगा, अंदर से कम कम आलू नहीं लगना चाहिए। उसके बाद देखो मैंने एक बोल ले लिया, उसमें रख दिया, डाल रही हूँ पानी। तो पानी ऐसे ही डाल लो, करीब एक गिलास पानी मैंने डाल दिया है। और अब मैंने साइड में रख लिए हैं ब्रेड स्लाइसेस। एक ब्रेड स्लाइस को आपने लेना है, एक ही साइड से खाली पानी में डुबाना है, उस पानी वाली साइड को आपने ऊपर रखना है, हाँ गदेली में ऊपर की तरफ, और अच्छे से ऐसे दबा करके उसको पानी निकाल देना है, ठीक है। देखो मैं अच्छे से आपको शायद दिख रहा होगा, ये देखो इस तरीके से। अब ध्यान से, आराम से, थोड़ा प्यार से बस निकालना। उसके बाद ऐसे आपने, और कैसे रखना है इतना ध्यान रखना, मैं सीधा नहीं, बिल्कुल इस तरीके से कि आप इसे सील कर पाओ। ये देखो साइड साइड से बिल्कुल ऐसे आपने रखा। अच्छा ब्रेड तो गीली है ना, तो जैसे ही आप उसको प्रेस करोगे बस वो अपने आप ही चिपक जाएगी, पूरी चारों तरफ से हमारी सील हो जाएगी बढ़िया तरीके से इसको अपने। तो बस ऐसे प्रेस करते हुए एक अच्छा सा ब्रेड रोल का शेप दे देंगे। ब्रेड गीली है, बढ़िया शेप आ जाएगा। और ये देखो इस तरह से रख दो। अब मैं आपको एक और ब्रेड में करके दिखाती हूँ कि कैसे करना है। तो ब्रेड की सिर्फ एक ब्रेड स्लाइस लो, एक ही साइड पानी में डिप करना है, और जो साइड गीली है ना वो पाम में आपके ऊपर की तरफ रहेगी, सूखी वाली साइड नीचे रहेगी, ठीक है। अब आपने आलू लेना है और कैसे प्लेस करना है, डायगनली प्लेस करना है। ये देखो डायगनली प्लेस कर दिया ना मैंने। अगर आप डायगनली प्लेस करोगे तो अच्छे से ये सील हो जाएगा, उसके पास चारों कॉर्नर्स रहेंगे। उसके बाद उसको दबा दबा के, मतलब हल्का सा प्रेस करो, और क्योंकि ब्रेड गीली है सब चिपक जाती है, तो बढ़िया तरीके से आप शेप दे दो। इसी तरीके से पहले सारे ब्रेड रोल्स बनाकर रेडी कर लेंगे। इसको सारे बनाने का एक पर्पज़ और भी होता है कि जो ब्रेड गीली होती है ना, धीरे धीरे करके वो सूख जाती है और सही रहता है, वो शेप में आ जाती है। फिर ले लो एक बड़ा सा बोल, उसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर की जगह आप खाली मैदा भी यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद डालेंगे इसमें हम पानी। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास कॉर्नफ्लावर हो, नहीं है तो आप मैदा के साथ भी ये स्लरी बना सकते हो। पतली स्लरी बनाई है मैंने, मोटी स्लरी नहीं है, पतली है ये, ठीक। तो इसमें पानी डाल दिया है मैंने करीब आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा।
उसके बाद इसमें हल्का सा मैं एक चुटकी नमक ऐड कर रही हूँ कि इसमें थोड़ा सा नमकीन सा हो जाए। बस इसे बना के आपने रख लेना है साइड में। अब मतलब लास्ट प्रोसेस आ गया बिल्कुल, इसके बाद आपका कोई प्रोसेस नहीं है। और आपने जो ब्रेड क्रम्स बनाकर रेडी किए थे ना, उनको आप एक प्लेट में निकाल लो। ये देखो बढ़िया कलर आया ना ब्रेड क्रम्स का, बिल्कुल बढ़िया से। ये बिल्कुल फ्रेश ब्रेड क्रम्स है, तो जब भी आपको कभी फ्रेश ब्रेड क्रम्स की ज़रूरत पड़े ना, फटाफट से आप ब्रेड को ग्राइंड कर लो, सिंपल। और कलर इसका इसलिए ऐसा होता है क्योंकि आप कॉर्नर से बनाते हो। अब आपने एक एक ब्रेड रोल को स्लरी में डालना है ऐसे। फिर फोक मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ कि जो एक्स्ट्रा पानी है वो सब फोक से नीचे निकल जाएगा। फिर उसके बाद उसे आप ब्रेड क्रम्ब में कोट कर लो। आसान, बहुत आसान। ये देखो इस तरीके से बिल्कुल बढ़िया तरीके से आपने कोट कर लेना है। ब्रेड क्रम्स अच्छे से उसको कोट कर लेंगे। बस इस तरीके से आपने ब्रेड के सारे रोल्स को बना करके रेडी कर लेना है। तो जैसे एक बनाया था, मैं आपको एक और दिखाती हूँ। देखो सिंपल सा प्रोसेस है, बस इसे ऐसे डालो, हल्का सा इसे बस घुमाओ चारों तरफ से, आपको मतलब वो पानी लग जाना चाहिए। इससे क्या होगा ना, बिल्कुल सील हो जाएगा आपका, कहीं से भी आलू निकलने का कोई चांस नहीं रहेगा। उसके बाद इस तरीके से आपने कोट कर लेना है ब्रेड क्रम्स में और ये हमारा ब्रेड रोल बनकर रेडी। तो इस तरीके से सारे ब्रेड रोल बनाकर आप रेडी कर लोगे। उसके बाद इसे आप फ्रिज में रख देंगे करीब से करीब आधे घंटे के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप। फ्रिज में रखने से क्या होता है ना, वो शेप को बिल्कुल होल्ड करते हैं, बिल्कुल आपको डालने में मुश्किल नहीं आएगी, आराम से आप डाल सकते हो। और आप इसको चाहो तो पहले से बना करके रख सकते हो। अब आप मीडियम फ्लेम पे इसको बढ़िया सा कलर आने तक फ्राई कर लो। अच्छा, ये इनकी बहुत अच्छी बात यह है, जैसे आपने सुबह बना करके रेडी कर ली है, शाम को आपके घर में कोई गेस्ट आने वाले हैं या कोई गेट टुगेदर है, तो आप गर्मा गर्म फ्राई कर सकते हैं, या एक दिन पहले बना करके रख सकते हैं, या दो चार दिन पहले बनाने अगर आपको हैं तो आपको फ्रीज़ करना पड़ेगा। तो आप बना करके, और जब मैंने कहा था ना फ्रिज में रख दो, तो आप सीधा उसको फ्रीज़ कर दो, तो चार दिन में भी कुछ नहीं बिगड़ता। बड़े आराम से जब आपको ज़रूरत हो, जैसे मकेन्स होते हैं ना, निकालते हैं आप फ्राई करते हैं, बिल्कुल वैसे ही आप इनको भी निकाल के फ्राई कर सकते हैं। लेकिन थोड़ी देर के लिए इन्हें आधे घंटे के लिए, मिनिमम आधे घंटे के लिए फ्रिज में ज़रूर से रखना, जिससे ये अपना शेप बिल्कुल प्रॉपर तरीके से होल्ड कर पाएँ। और ये देखो कितना बढ़िया हल्का गुलाबी सा कलर आ जाए ना, बस बढ़िया सा कलर आने तक देखो इसको फ्राई कर लो। और हमारे, और इसको आप टच करके देखोगे इतने करारे बने हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो आप बच्चों के लिए, बच्चों का कभी-कभी गेट टुगेदर होता है, समझ नहीं आता कि आप क्या स्नैक्स बना सकते हो, आपकी कोई किटी पार्टी होती है तब भी आप इसे बना सकते हो। और एक ब्रेड रोल मतलब अच्छा साइज़ बड़ा होता है, दो खाने पे काफ़ी फिलिंग होता है, तो इसे आप ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो यार, अभी तक किस बात का वेट कर रहे हो। तो इसे सब्सक्राइब कर लो ऐसी बहुत सारी टेस्टी और अमेजिंग रेसिपीज़ देखने के लिए। एक बैच मैंने फ्राई कर लिया है, ध्यान रखना बहुत ज़्यादा क्लटर्ड मत कर देना, जितने आपका कढ़ाई में जगह हो उसके अकॉर्डिंग फ्राई करना। और ये हमारे टेस्टी ब्रेड रोल बनकर बिल्कुल रेडी हैं। इन्हें गर्मा गर्म आप सॉस के साथ, चटनी के साथ, और ये मैंने दही वाली चटनी बनाई है, उसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ आप लोग के साथ। और ये देखो कितने करारे और कितने टेस्टी लग रहे हैं। इसमें आलू जो है ना वो बहुत ही चटपटा है, बाहर एक करारी सी फीलिंग है। तो इसे ज़रूर से ट्राई करना और फीडबैक मेरे साथ ज़रूर से शेयर करना। आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो रेसिपीज़ एट रैंडम के नाम से। खाओ पियो मस्त रहो। Thanks for watching, bye bye.